सब्सक्राइब करेंगाए राइज सब्सक्रा है आज 25 सप्तेमर 2019 वेनसदेय कि अबच कर 24 जो आमने फ्राइडे और मंडे को एक जबर्दस अपसाइट राइली देखने को मिली थी कल उसमें थोड़ा सा एक पॉस देखने को मिला इंसाइड बार ट्रेडिंग हुए कल तो अभी नेक्स्ट वीक आरबी आई की मॉनिटरी पॉलिसी है वो नेक्स्ट ट्रिगर सकता है निफ्टी को आने वाले मुग के बारे में कन्फरमेशन दिनी के लिए तो अब भी फिलाल आज के लिए क्या इंट्रडे लेवल्स हो सकते उसको आइडेंटिफाइड करेंगे लेकिन सबसे पहले कलके आनलीस का एक पुट्ली रिव्यू करते हैं यह एक पिक्चर है काफी टाइम निफ्टी इंडेक्स नहीं यह जो ब्रेकडाउन लेवल था हमारा इसको पेनेटरेट कर रहा था यह जो प्रेकडाउन लेवल है इसके पास यह उपर आके ऊपर और आपके लोगा क्लोश हो रहा था और जैसे ब्रेकडाउन मिला तो यह फर्स तरगेट 11000534 अल्मोस्ट यहां पर अच्छे हुआ था लोकल 11,539 का लगा था यह जो ब्लू लाइन फिफ्टी यह मेगा यह पूरा दिन कल इसने एक सपोर्ट का काम किया तो कल के इस प्लान के अकॉर्डिंग अल्मोस्ट 20 पॉइंट्स का ट्रेड करने का मौका था और 10 लॉट्स के इसाब से ट्रेड करते तो आरण 15,000 का यहां पर प्रॉफिट बन सकता था तो यह था कल के अनलिसिस का एक विगली रिव्यू ग्लोबल मार्केट के हालाद देख लेते हैं कल अमेरी की बजार डाव जो लिखा रहा है 75 पॉइंट के साथ ट्रेड कर रहा है और इस जी एक सिफ्टी 45 पॉइंट की इससे में गिरावट दिखा रहा है तो ओरल ग्लोबल मार्केट में अभी देखे तो एक निगेटिव नोट के साथ ट्रेड कर रहें देखते हैं आज किया इंट्रडे लेवल सो सक करेंगे यह निफ्टी इंडेक्स का वीकली चर्ट अभी जो प्रीवियस हाय और लो इसने बनाया इसको पकड़ के हमने यहां पर फिबोना सी रिट्रेश्मेंट लेवल को ड्रॉ किया है तो अभी आप देख सकते हैं यह जो लेवल है 11,543 इसी के पास इसने अभी एक पॉ 11,471 यह अगर कमफरेटेबली ब्रेक करता है तो यहां पर यह जो गैप क्रियेट हुआ है 100 पॉइंट का यह फील हो सकता है अगर यह फील होता है तो यह पर यह नीचे यह 20 यह में वीकली चार्ट का है वो आगे यहां इधर तक आ जाएगा जा पर 50% का यह 11,370 का लेवल ह पास एक फर्स सपोर्ट हो सकता है अगर यह 11,471 को ब्रेक करता है तो और उसके बाद यहां सपोर्ट लेके फिल से बाउंस बैक दिखा सकता है तो वीकली चार्ट में यहां पर अभी पॉजिक्टिव स्ट्रक्चर बन रहा है जो कि अप ट्रेंड के लिए हमें यहां पर न लेफ शोल्डर हेड और उसके बाद में यह राइट शोल्डर और इसका नेक लाइन का भी जबर्दस यहां पर ब्रेक आउट मिला है तो लॉपर में हमें उसी तरह एक अपसेड मूव देखने को मिल सकता है हाला कि जो जबर्दस 8% का अपसेड मूव आया है तो उसके सकता है तो यह निफ्टी के बारे में वीकली चार्ट का एनलिस चलते हैं डेली चार्ट में डेली चार्ट में कल एक्जाट यह जो 61.8% का यह जो लेवल था इसने एक्जाट यहां पर सपोर्ट का काम किया इंसाइड बार ट्रेडिंग हुआ है यानि यह जो मंदे का हाई पर लो है इसके बीच में ट्रेड हुआ है तो अभी 11,543 को अगर ब्रेक करता है तो फॉर्स्ट इमिजेट सपोर्ट होगा यह मंदे का यह जो लो बना है यानि 11,471 फॉर्स सपोर्ट होगा अगर यह ब्रेक होता है तो यह निफ्टी इंडेक्स 11,370 तक यहां पर होते हु फॉर्स्ट हर्डल यानि रजिस्टेंस हमें देखने को मिल सकता है तो यह डेली चार्ट का सिनर्यों चलते है सिक्स्टी मिनिट के चार्ट में क्विकली आज के लिए इंटाडे लेवल को अडेंटिपाई करेंगे कल देखे तो एक रेंज जिसके ऊपर यह लोज नहीं हो परादा आर्ली चार्ट में और नाहीं इसके नीचे यह लोज हो पा रहा था दो लेवल्स थी तो वह हमें ब्रेक आउट और ब्रेकडाउन के लिए आज इसे यूज कर सकते हैं अगर उपर यह देखे तो कल यह जो प्रीवियस यानि मंडे का यह जो लोज था इसके उपर में यह लोज नहीं हो पा रहा था तो अगर यह इस लेवल के उपर यानि मंडे का यह जो लोज था इसके उपर जो एक दोजी का यह हाई बना हुआ है 11613 इसके उपर अगर सस्टेन करता है तो ही इंट्राडे के लिए हम यहाँ पर बाई पोजिशन बना सकते हैं और तभी और अगर ट्वर्ट साउथ की तरफ मूव करता है तो यह जो लेवल है यहाँ पर यह पेनेट्रेट कर रहा था इस लेवल को और इसके ऊपर आके यह क्लोज हो रहा था आप देख सकते हैं यह जो लोग है उसके बाद इसने कई टाइम इस लोग को ब्रेक करने की कोशिश की हाला कि इस लेवल के ऊपर आके यह क्लोज हो रहा था तो 11,558 के नीचे अगर यह सस्टेन करता है यानि 11,554 तो उसके बाद हमने वीकली चाट में देखा था कि 11,543 यहां पर एक सपोर्ट का का काम कर रहा है तो 11,543 के नीचे अगर यह चला जाता है तो S1 का भी यहां पर पीवट बार का सपोर्ट S1 का सपोर्ट है यहां पर तो S1 को अगर यह कमफ़टेबली ब्रेक करता है 11,533 को अगर कमफ़टेबली ब्रेक करता है तो ही इंट्राडे के लिए शॉट पोजिशन मनाए और तभी हमारा फर्स टार्गेट होगा 11,510 यह हमारा फर्स टार्गेट होगा और सेकंड टार्गेट होगा अराउं 11,483 यह हमारा सेकंड टार्गेट होगा तो यह है आज के लिए निफ्टी के इंट्राडे लेवल्स अगर आपको यह वीडियो अनालीसिस अच्छा लगाओ तो प्लीज हिट दे लाइक बटन श अबस्क्राइब करना भूले तो थांक यू वरी मुच अबट रदी